प्रदान मंत्री मोदी ने इस बार लाल किले की प्राचीर से 78 स्वतंतरता दिवस की थीम विक्सित भारत रखी और इसके तहट स्वतंतरता के सौवे साल यानि की 2047 तक भारत को एक developed country बनाने का लक्षिय है इससे पहले भी प्रदान मंत्री मोदी भारत को सबसे बड़ी अर्थ्व्यवस्था बनाने की बाद कई बार कह चुके है यानि कि उनका जो vision 2047 है उसका पूरा का पूरा लेखा जोखा तयार है वो भारती अर्थ्व्यवस्था को टॉप पर लाने वाला फॉर्मुला ढून चुके हैं जिसे उन्होंने नाम दिया है 24 into 7 for 2047 देश वाशियों से सुझाओं मांगे और मुझे प्रसंदता है कि मेरे देश के करोरों नागरी को ने विच्षिद बारत 2047 के लिए अंगिनत सुझाओं दिये हैं हर देश वाशी का सपना उसमें प्रतिमिंबित हो रहा है हर देश वाशी का संकल्प उसमें जलगता है युवा हो गुजुर्ग हो गाउं के लोग हो शहर के लोग हो किसान हो कामदार हो दलीद हो आदिवाजी हो पहाड़ों में रहने वाले लोग है हर किसी ने 2047 में जब बेश आजादी का सो साल मनाएगा तब तक विच्षिद भारत के लिए अनमोल सुझाओं दिये है भारत ने अपनी GDP ग्रोथ की चौथी तिमाही के आंक्रे पेश कर दिये हैं जिसके बाद वित्तिय वर्ष 2023 की पूरी GDP ग्रोथ 8.2 रही है जो कि इस से पहले के financial year में 7% थी यहाँ पर गौर करने वाली बात यह कि RBI ने खुद जो अनुमान लगाया है उसके मुताबिक भारत की ग्रोथ रेट 7% के आसपास होनी चाहिए थी लेकिन आक्रे एक नई कहानी को बया कर रहे हैं यह GDP ग्रोथ रेट जो आई है वो उमीदों से कही ज़ादा है और चौथी तिमाही की जो GDP ग्रोथ रेट रही वो भी 7.8% रही है जो कि अपने आप में अभूत पूर्व है यहाँ पर एक और बात ध्यान देने वाली है कि जितनी भी बड़ी अर्थविवस्थाओं वाले देश है उनमें से किसी भी देश की GDP ग्रोथ उतनी नहीं है जितनी की भारत की है भारत की GDP ग्रोथ रेट जहाँ पर 8.2% है तो वहीं US की 2.3% है चीन की ग्रोथ रेट 5.2% है जौमनी की तो माइनस 0.3% है और जपान की 1.92% ब्रिटन 0.1% के साथ खड़ा है फ्रांस 0.9% ब्रिजील की ग्रोथ रेट है 2.91% तो इटली की है 0.9% और कानड़ा 1% है यानि कि दुनिया का कोई भी देश भारत के जितनी तेजी के साथ आगे नहीं बढ़ रहा है और अब ये बात आप खुद भी समझ सकते हैं कि अगर कोई गाड़ी 80 की स्पीट से चल रही हो और उसके चलने वाली गाड़ी की रफ्तार 40 किलो मीटर प्रति घंटा हो तो आज नहीं तो कल हम उससे आगे निकल ही जाएगे और यही वो ब्लूप्रिंट है जो कि प्रधान मंत्री पेश करते हैं कि भारत 2047 तक एक विक्सित देश बचारता गर्व होता है जब देखती हूँ बदलता हुआ भारत एकस्प्रेस हाइवे का जाल बुनता हुआ भारत देश भक्ति के गीतों में जलकता हुआ भारत गर्व होता है जब देखती हूँ बदलता हुआ भारत जहां पर एक पक्ष भारत है तो दूसरा उसकी एकॉनमिक ग्रोथ और यही होगी हमारे नए भारत की इंडिया स्टोरी